पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, हिंदी इलेक्टिव, ठीक है, हिंदी इलेक्टिव का जो भी पैटर्न एग्जाम का दो भाग में डिवाइड है। एक किताब से पढ़े जाएंगे उसमें कितने नंबर आएंगे, और एक बिना किताब पढ़े यानी जो रचना से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, गद्यांश से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, वो सारे क्वेश्चन कैसे हम लोग को देना है। तो हमने आपको बताया था गद्यांश के क्वेश्चन आप लोग खुद से किसी भी पुराने बुक से कर लेना है। गद्यांश के बाद अगर देखा जाए रचना में क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं, निबंध पूछे जाते हैं, वो भी क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिया है, टॉपिक बता दिया है। आप वो सारे टॉपिक किसी भी पुराने गेस पेपर, Question Bank या कहीं से भी अगर मिल जाए, उससे क्या करना है आपको कॉपी में नोट्स बना बना कर लिख लिख कर पॉइंट वाइज अच्छे से सुंदर से प्रैक्टिस करना है। ये मैं नहीं करने आऊँगा आपके घर में, ये आपको खुद करना है, तभी आपको अच्छा नंबर मिलेगा। आज के वीडियो में क्या करने वाले हैं, पत्र लेखन से जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो सारे पत्र लेखन इसी वीडियो में कवर करेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट है। ऐसे पत्र लेखन अगर देखा जाए तो 100 पत्र लेखन है जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट जो एकदम इंपॉर्टेंट है वो पत्र लेखन आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन क्या है वो ध्यान से देखिएगा। सड़कों की हालत पर खेद और चिंता प्रकट करते हुए नगर पालिका अध्यक्ष को पत्र लिखे। कैसे लिखना है यहाँ पर देख लीजिए ध्यान से, एकदम सिंपल, जैसे आप लिखते हो एप्लीकेशन दरखास्त बचपन से लिखते आ रहे हो वैसे ही लिखना है। डरना नहीं है कि यार ये कैसा क्वेश्चन पूछ दिया है, बहुत सिंपल होता है, उतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे एप्लीकेशन लिखते हो वैसा ही लिखना है। कैसे लिखना है, आप डेट एक डाल दीजिएगा, ठीक है। डेट डालने के बाद यहाँ पर लिखना है सेवा में अध्यक्ष महोदय नगर पालिका गुमला, जहाँ जहाँ का भी होगा, जिस जिला का भी होगा, आप नाम लिख दीजिए, जरूरी नहीं गुमला ही लिखना है। तो यहाँ पर समझना है कि नगर पालिका अध्यक्ष के पास हमको क्या लिखना है, पत्र लिखना है। क्यों लिखना है, सड़कों की हालत जो बहुत ही ख़राब है, गड्ढे उड्ढे हो गए, ठीक है। ये टॉपिक खुद से माइंड से क्रिएट करना है, क्योंकि यहाँ पर विषय क्या डालना है, सड़कों की खराब हालत के संबंध में। महोदय मैं आपका ध्यान इस क्षेत्र की सड़कों की हालात की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ। इस क्षेत्र का नाम तो विकास रोड गुमला है, लेकिन आज तक इस सड़क का विकास नहीं हुआ है, चारों तरफ गड्ढे हैं, कैसे इस गड्ढे में गाड़ियां प्रवेश करेगी, सड़क बहुत खराब है। इस तरीके से जरूरी नहीं कि इसको याद करना है, अरे नहीं यार कौन इतना याद करता है, बस आपको समझना है कि टॉपिक क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, सड़क से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ रहा है ना, तो आप लोग ट्वेल्थ क्लास में हो तो इतना आप लोग बनाकर लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर लिख देना है और फिर लिखना है अतः अध्यक्ष महोदय से निवेदन है कि सड़कों की मरम्मत कराने की दिशा करवाई जाए, ठीक है। आप उसके बाद आगे यहाँ पर क्या लिख दोगे, जैसे यहाँ पर लिखना होता है ये सारे लिख दोगे। अब दूसरा टॉपिक क्या पूछा जाता है, अपने मोहल्ले की सफाई के लिए नगर पालिका अध्यक्ष को एक पत्र लिखना है। नगर पालिका अध्यक्ष को अब अपने मोहल्ले की सफाई के लिए या फिर रोड के लिए वही सेम टॉपिक है, उसी प्रकार यहाँ पर लिख देना है। अगला क्वेश्चन क्या है जरा देख लेते कुछ नया। यहाँ भी वही क्वेश्चन है, मोहल्ले के लिए, मोहल्ले के लिए। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा अलग टॉपिक है, सरकारी अस्पताल में स्वास्थ्य सुविधाओं के विस्तार और सुधार के लिए संबंध में अधिकारी को क्या लिखना है, पत्र लिखना है। जैसे आप हमेशा जो पत्र लिखते हो, ठीक है, क्या लिखना है, सरकारी अस्पताल में स्वास्थ्य सुविधाओं के विस्तार और सुधार के संबंध में महोदय मैं आपका ध्यान सरकारी अस्पताल की बदहालती व्यवस्था की ओर दिलाना चाहता हूँ कि यहाँ की जो हालात है वो बहुत ही ख़राब है। ऐसे वैसे कुछ भी डॉक्टर टाइम से नहीं आते, ड्यूटी सही से नहीं करते हैं, कोई पैसा लेता है, कोई घूस लेता है, जो मन करेगा सो यहाँ पर डाल देना है, इतना चिंता नहीं करना है। उसके बाद यहाँ लिखना, अतः महोदय से अनुरोध है कि आप इस पर कुछ कार्रवाई करें ताकि हमारे हॉस्पिटल की सुविधा अच्छी हो जाए, बस। और इसके बाद फिर ये सारे जो पॉइंट होते हैं वो आप लोग लिख दीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट। हाँ, ये भ्रष्टाचार, ये तो भाई इंपॉर्टेंट है। भ्रष्टाचार के संबंध में अपने विचार प्रकट करते हुए किसी दैनिक समाचार पत्र को संपादक को पत्र लिखना है। मतलब किसी अखबार को, दैनिक जागरण को ही, दैनिक भास्कर को ही, किसी को भी आप क्या करना है कि भ्रष्टाचार पर एक क्या करना है, आपको पत्र लिखना है। वैसे ही लिखना जैसे यहाँ पर लिख रहे थे। लिखना क्या है, विषय कार्यालय में व्यक्त भ्रष्टाचार के संबंध में। भी सरकारी दफ्तर होते हैं जहाँ पर भ्रष्टाचार आपको पता चल गया वहाँ भ्रष्टाचार हो रहा है, ठीक है। अब अपने गांव का भ्रष्टाचार के बारे में नहीं बता दीजिएगा, हाँ, ऐसी बता दीजिएगा क्या को करने वाले। तो आप क्या करना है, उस भ्रष्टाचार के बारे में पत्र लिख देना। क्या लिखना है, महोदय आपके पत्र के माध्यम से मैं मुख्यमंत्री का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करना चाहता हूँ कि कार्यालय में बहुत ही ज़्यादा भ्रष्टाचार हो रहा है। जब भी कुछ काम कराने जाते हैं तो घूस लेने के लिए बोलते हैं, पैसे की मांग करते हैं और एक काम को तकरीबन दस बारह दिन में करते हैं। जिन्हें एक दिन में काम करना होता है वो लगातार हमें बहुत ही परेशान करते हैं और सही से काम भी नहीं होता है, कई बार पैसों की मांग की जाती है। अतः मेरे सरकार से अनुरोध है कि वह प्रशासन को चुस्त दुरुस्त बनाए और भ्रष्टाचारियों की लगाम कसे, अन्यथा ये राज्य का बड़ा बेड़ा गर्क कर देंगे। तो इस प्रकार से आपको आंसर देना है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। इस प्रकार से यहाँ बहुत सारे ये पत्र लेखन है। ये मैं क्या करूँगा, मैं आपको डेट बता दे रहा हूँ, आप लोग मैसेज मत कीजिएगा प्लीज़ ज़्यादा। ये मैं आपको कल, ठीक है, कल शाम को, ठीक है, कल शाम को मैं आपको टेलीग्राम में, टेलीग्राम में डाल दूंगा, सभी को ज्वाइन कर लीजिएगा। क्यों कल शाम को डालूंगा, चाहता तो आज भी डाल देता, क्योंकि यहाँ पर ध्यान से देखिए पत्र के अलावे एक क्वेश्चन एक और टॉपिक से भी आते हैं, और वो क्वेश्चन किस टॉपिक से आते हैं वो ध्यान से देखिएगा। अभिव्यक्ति और माध्यम, ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट जानते होंगे कि ये कौन सा टॉपिक है, नहीं जानते हैं तो जैसे मैं आपको प्रश्न करवाऊंगा कल के वीडियो में आप समझ जाएंगे। जैसे यहाँ पर कैसे कैसे प्रश्न आते हैं, संचार माध्यमों की क्या उपयोगिता है, संचार जो माध्यम है उसकी क्या उपयोगिता है, या फिर जनसंचार साधनों की क्या विशेषताएं हैं, मुद्रित माध्यम के तीन विशेषताओं को बताइए। ये कल के वीडियो में क्वेश्चन कंप्लीट कर दूंगा, जितने भी इंपॉर्टेंट है वो कंप्लीट कर दूंगा। बस आपके एग्जाम में इतने ही प्रश्न रहने वाले हैं। इसके बाद फिर आपको किताब से रिलेटेड क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। चिंता करने की कोई भी बात नहीं है, आप लोग बेधड़क अच्छे से तैयारी कीजिए। आई होप कि आज के वीडियो में जो भी मैं आपको टॉपिक्स बताया वो सारे समझ में आए होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, जो भी नए व्यूअर है चैनल को सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।